हे हेलो वन, कैसे आप सभी लोग? फाइनली यूएस का जो cpi डेटा है वो रिलीज हो चुका है। मैंने 114 टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखे हैं। इन्फ्लुएंसर्स के मामले में तो आई थिंक सबसे सुपर फास्ट तरीके से हमने ही लगभग जैसे ही ऑफिशियल साइट पर डेटा आया तीन सेकंड के अंदर अंदर मैंने टेलीग्राम पर आपको अपडेट कर दी। एक्सपेक्टेशन थी कि आठ परसेंट या फिर 7.9 परसेंट के आसपास डेटा आ सकता है, लेकिन डेटा उससे भी कम आया, अच्छा आया, जो कि 7.7 परसेंट का था, आपने देख ही लिया होगा। क्या पता लगा कि भैया यूएस की इकोनॉमी थोड़ी सी बेटर हुई है, यूएस में जो इन्फ्लेशन है वो कम हुई है, महंगाई कम हुई है, तो इसका पॉजिटिव इंपैक्ट तो मार्केट पर पड़ना ही था। बिटकॉइन की प्राइस ने भी लगभग सत्रह हजार पाँच सौ, छह सौ, सात सौ का लेवल अभी टच कर लिया है और यूएस मार्केट की ओपनिंग भी गैप अप के साथ हुई है, यानी कि एक अच्छा खासा उछाल भी हमें यूएस मार्केट में देखने को मिला है। इसके अलावा usdt के अंदर भी एक बहुत बड़ा कांड हुआ है जिससे अभी भी हमें सबक लेने की जरूरत है। क्या करना चाहिए, पैनिक करने वाली कोई बात नहीं है। इसके अलावा मैंने भी आपको टेलीग्राम पर कोई पैनिक नहीं करा कि भैया देखो बीयूएसडी में कन्वर्ट कर दो, यूएसडीसी में कन्वर्ट कर लो। अगर आप तुरंत करते तो आई थिंक आपको एक अच्छा खासा लॉस भी हो सकता था, ठीक है। आप डिफरेंस देख सकते हो, अगर आप usdt से यूएसडीसी या फिर बीयूएसडी परचेस करोगे ना तो आपको डिफरेंस पता लग जाएगा। एक तो ट्रेड फीस कटेगी, दूसरी चीज प्राइस में भी डिफरेंस आ जाएगा। तो फौरन आपने नहीं किया होगा, अभी तो रिपेगिंग हो चुकी है, अभी क्या करना चाहिए वो भी हम बात करेंगे। साथ ही मार्केट से कुछ और इंपॉर्टेंट अपडेट आई है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। And I swear honest update देने की मैं पूरी कोशिश करता हूं। मेरी थोड़ी सी तबीयत खराब है फिर भी आपको इस तरीके से अपडेट कर रहा हूं तो लाइक तो बनता है ना। सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पहले बात करते हैं cpi डेटा के बारे में। cpi डेटा आ चुका है, बात कर ली, अब ज्यादा इसके ऊपर बात नहीं करेंगे। सीधा चलते हैं टीथर काउंट के ऊपर, usdt काउंट के ऊपर। अभी भी आप देख सकते हो एक डॉलर से कम ही है, नाइन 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 इतना चल रहा है। यहां पर अगर मैं चार्ट आपको बताऊं, देख सकते हो कि लगभग तीन परसेंट के आसपास का डंप, वो भी स्टेबल कॉइन में हमें देखने को मिला, वो भी usdt जैसे एक अच्छे खासे नामी स्टेबल कॉइन में। यहां पर आप देख सकते हो, अभी तो फिर भी ये थोड़ा रिपेग होता हुआ हमें दिख रहा है, जल्दी आपको एक डॉलर के आसपास इसकी वैल्यू देखने को मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन फिर भी cpi डेटा आने से पहले तीन परसेंट का डंप मार्केट को बहुत ज्यादा, मुझे पहली बार इतना डर महसूस हुआ जब इस तरीके से usdt की प्राइस किसी की इवेंट से पहले या फिर जब यूएस का इन्फ्लेशन नंबर आने वाला था उससे पहले डंप कर गई। मार्केट में काफी अच्छा खासा पैनिक का माहौल बन गया था और एंड I swear मैं पहली बार डरा था जब ये केस हुआ था। अगर इसका केस यूएसटी या फिर लूना जैसा हो जाता तो भैया बीटीसी को दस हजार के नीचे जाने से कोई नहीं रोकता, इतना बड़ा ये कांड होने वाला था। अच्छा, ये डीपेग हुआ ही क्यों, इसके पीछे का कारण क्या है? usdt तो काफी अच्छा स्टेबल कॉइन माना जाता है। देखो आप सभी को पता है कि अलामेडा रिसर्च के पास या फिर एफटीएक्स वालों के पास में जो उनके एसेट्स थे उसमें usdt का नाम भी था। मैंने अपने मेन चैनल पर आज जो वीडियो अपलोड करा है ना उसमें देख लेना, usdt भी उसका था। अभी देखो एकदम से करेक्शन आ गया, ठीक है, तो मतलब उसमें usdt भी था। अब usdt उन्होंने निकाले और निकालने की वजह से देखो मैंने टेलीग्राम पर वैसे आपको अपडेट भी करी है ना कि भैया लगभग लगभग जो उनके पास usdt थे उन्होंने निकाल दिए, ठीक है। निकाले तो भैया इसकी वजह से एक अच्छा खासा करेक्शन भी देखने को मिला, थोड़ा सा इसके ऊपर सेलिंग प्रेशर भी आया। और वो कहते हैं ना कि भैया अगर इस तरीके से कोई अपडेट आती है तो फिर सीधा का सीधा मार्केट इसको नेगेटिव वे में ले लेता है। तो इसकी वजह से क्या थोड़ा सा इसमें भी हलचल मचने लगी, ट्रेंड शुरू हो गया ट्विटर पर कि भैया हैशटैग usdt, और काफी लोगों ने कहना स्टार्ट कर दिया कि भैया usdt का हाल भी अब बहुत गंदा हो सकता है या फिर usdt भी क्रैश होता हुआ मैं दिख सकता है, लाइक यूएसटी, ठीक है, जो हमने लूना के केस में देखा था। तो इसकी वजह से फड आना शुरू हो गए, मार्केट में टेंशन का माहौल चढ़ गया और सभी इन्फ्लुएंसर्स या फिर सभी मेरे छोटे बड़े रेस्पेक्टेड भाई आपको ये कहने लगे कि भैया निकाल दो इसको या फिर यूएसडी या फिर यूएसडीसी या फिर बीयूएसडी में कन्वर्ट कर दो, ठीक है। देखो कर लेना चाहिए, लेकिन एक और अपडेट मैं आपको बताता हूं। ट्रोन डाउ ने एक बिलियन usdt को परचेस करा है, ठीक है, किसके अगेंस्ट? जो भी शॉर्ट कर रहे थे, जो सेल कर रहे थे usdt को। तो ट्रोन डाउ वालों के पास में अभी भी इतना पैसा है कि भैया वो ऐसी सिचुएशन से निपट सकते हैं, या फिर आपने पहले भी देखा होगा शायद मई के टाइम पे या जून के टाइम पे ऐसा ही कुछ मार्केट में फंड आया था या फिर ऐसे ही सिचुएशन बनी थी कि usdt क्रैश हो गया, usdt depeg हो गया, ठीक है, तब भी उन्होंने अपने आप को संभाला था। तो मतलब इतना भी बेकार नहीं है जितना लोग इसको बोलते, ठीक है। तो यहां पर देखो इन्होंने एक बिलियन डॉलर से वापस से इसको बचा लिया और अभी भी इनके पास फंड है इससे बचाने के लिए, ठीक है। इसके अलावा यहां पर जो एक ब्रेकिंग और काफी बड़ी अपडेट आ रही है वो क्या है, Tether freeze 46 million of USDT following law enforcement request, यानी कि भैया इन्होंने, यानी कि टीथर ट्रेजरी ने 46 मिलियन डॉलर की वर्थ के usdt को फ्रीज कर दिया। जो एफटीएक्स वालों के पास में फंड था ना usdt में, उसको फ्रीज कर दिया, जो कि कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी अपडेट है कि भैया देखो इस तरीके से अभी भी जो है वो एक्शन लिए जा रहे हैं। इसको थोड़ा सा आप सेंट्रलाइज भी बोल सकते हो, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं ये अच्छे कदम है, इसको भी मैं अप्रिशिएट करता हूँ, ठीक है। तो ये एक बड़ी अपडेट है कि भैया एफटीएक्स के जो usdt है उनको फ्रीज कर दिया गया है लो इन्फोर्समेंट की रिक्वेस्ट के ऊपर। तो ये एक काफी बड़ी अपडेट है। अब बात करें अगर कि भैया अभी आपको बदलना चाहिए, यूएसडीसी में कन्वर्ट कर लेना चाहिए या नहीं, देखो एक स्टेबल कॉइन को चुनना कहीं ना कहीं थोड़ा सा गड़बड़ वाली बात होती है। मेरा देखो यूएसडीसी में भी है, usdt में भी है, बीयूएसडी में भी है, इसके अलावा मतलब तीन में ही है, ठीक है। तो कुल मिला के बात यह कि डाइवर्सिफाई आपको स्टेबल कॉइन्स में भी करना चाहिए। किसी एक स्टेबल कॉइन में कुछ गड़बड़ होती है तो बाकी का पूरा फंड आपका नहीं चला जाएगा। और बाकी जितने भी बड़े एनालिस्ट हैं ना, उन्होंने भी कहा है कि भैया ऐसी कोई डरने वाली बात नहीं है, ये जो डीपेग हुआ है ना वो जल्दी डीपेग होता हुआ हमें दिख जाएगा, तो इतनी कोई इशू वाली बात नहीं है। जिसको यहाँ पर आप देख सकते हो कि टीथर के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल ने भी रीट्वीट करा है। यहाँ पर आप देख सकते हो ना, जो भी इसके एनालिस्ट थे, देखो इसको इन्होंने रीट्वीट करा है, no issue we keep going. और ये सारी अपडेट्स है ना, अगर आप देखोगे ना, कंपेयर कर लेना, मैं वापस से कह रहा हूं, हालांकि कोई अगर बड़ी मीडिया हाउस होगी उनके कंपैरिजन में तो हम थोड़े लेट होंगे बाकी, लेकिन इन्फ्लुएंसर्स के मामले में विद रिस्पेक्ट ये बोल रहा हूं कि भैया हाँ टेलीग्राम चैनल पर हमें सबसे पहले अपडेट मिली जाती है, ठीक है। इसके अलावा यहां पर एक और अपडेट है कि जो एसएससी के चेयरपर्सन है गैरी गेंसलर, उन्होंने भी भैया एफटीएक्स के मेल्टडाउन पे या फिर एफटीएक्स के कांड पे अपना मत दिया कि देखो हम तो पहले से ही कह रहे थे कि इस तरीके से ये रिस्की वगैरह है और इस तरीके से रेगुलेशन वगैरह आनी चाहिए, और एसएससी ने इसके ऊपर कार्यवाही भी ऑलरेडी स्टार्ट कर दी है, तो इनका भी सेम वही है। ज्यादा इसके ऊपर मैं बात नहीं करूंगा, इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहां पर एफटीएक्स ने जो है वो मतलब कि एफटीएक्स के जो माई बाप है, एफटीएक्स के जो फाउंडर है सैम भैया, उन्होंने भी वापस से एक इंपॉर्टेंट ट्वीट करा है जो कि टेलीग्राम पर आई थिंक आपको मिल ही गया होगा। ट्वीट क्या है, ट्वीट का थ्रेड इन्होंने लिखा है, यहां पर आप देख सकते हो, I am sorry that's the biggest thing, भैया मेरे से नहीं हो रहा, मतलब इसको आप खुद ही देख लेना, ठीक है। तो बेसिकली इन्होंने कहा कि भैया देखो मेन चीज जो है ना वो ये वाला ट्वीट है, देखो FTX International currently has a total market value of asset या collateral higher than clients deposit, यानी कि इनके पास जो भी कोलेटरल है, जो एसेट्स है, वो अभी भी जो क्लाइंट के डिपॉजिट्स है ना उनसे ज्यादा है। पॉसिबली ये कहना चाह रहे कि भैया अगर मामला सही होता है या फिर, और एक और चीज, एक ब्रेकिंग अपडेट और आई थी कि भैया ये फंड रेज करने वाले हैं, ठीक है। टेलीग्राम पर अपडेट मैंने आपको दे ही दी थी कि भैया जो एफटीएक्स वाले हैं और ये cpi डेटा आने से पहले था, मैंने भी आपको एक गुड न्यूज इसके बारे में दी थी। यहां देखो मैंने कहा है कि भैया FTX to conduct fund raising next week, ये ऐसी रिपोर्ट आई है। तो कहीं ना कहीं एक अच्छी बात है। और ये अपने ट्वीट्स में भी कह रहे हैं, देखो मैं मैं खुद ही भी परेशान हूँ और अभी फंड रेज के बारे में बात करें, इसके अलावा हमारे पास अभी भी पैसा है, कोलेटरल है हमारे पास, और शायद वो जो लोगों का पैसा है वो भी लौटा सकते हैं। इसके अलावा जो हमारे स्टाफ वगैरह है हम उनका भी ध्यान रखेंगे, उनको भी अगर बचा कुचा पैसा होगा तो उसमें भी हम बांटेंगे वगैरह वगैरह। तो इन्होंने इस तरीके से बात की। अब ज़्यादा इसके ऊपर चर्चा इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि आपने पहले देख लिया तो बोर नहीं करूंगा आपको, ठीक है। इसके अलावा देखो एल साल्वाडोर के जो प्रेसिडेंट है उनके ऊपर भी भैया निशाना आया या फिर उनके ऊपर भी बात होना शुरू हो गई। र्यूमर मार्केट में आया कि भैया एल साल्वाडोर ने जो बिटकॉइन बाय करे थे वो बाइंग उन्होंने ftx exchange के ऊपर करी थी, ठीक है। तो मार्केट में ये भी र्यूमर फैलने लगा कि भैया देखो इस तरीके से इन्होंने बाय करा है तो इनका भी कल्याण हो सकता है वगैरह वगैरह। तो फिर वहां पर बाइनेंस के सीईओ आए, उन्होंने कहा कि भैया ना, उन्होंने अपना कोई फंड कोई स्टेक ftx exchange के ऊपर नहीं रखा है, तो इससे आपको कुछ भी चिंता करने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। तो यहां पर एक अपडेट और आई। इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो कि भैया जापान में भी इनको समस्या का सामना करना पड़ रहा है। FTX Japan ordered by regulator to suspend operations following withdrawal halt. तो सेम समझ में आ गया होगा कि हर कंट्री अब इनके ऊपर डंडा करेगी, ठीक है। तो मेन जो इस पूरे वीडियो का सार है ना वो ये है कि पहली बात कि इन्फ्लेशन नंबर सही आया है, डेटा सही आया है, तो मार्केट में थोड़ी बुलिशनेस भी हमें देखने को मिल सकती है, लेकिन अभी थोड़ा सा तसल्ली की जरूरत है मुझे जहां तक लगता है, क्योंकि 18,000 से पहले पहले मार्केट को एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिल रहा है, बीटीसी को एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिल रहा है। आई होप कि यहां से हल्का फुल्का करेक्शन लेने के बाद में बीटीसी वापस से अपसाइड मूवमेंट हमें दिखाए। जिस तरीके के नंबर आए ना उनके बेस पर मैं ऐसी पॉजिटिव बात कर रहा हूं, ठीक है। इसके अलावा यहां पर दूसरा काम क्या करना है आपको, अगर पूरा ही फंड usdt के अंदर है ना तो थोड़ा बहुत 50%, 30%, 20% एटलीस्ट कुछ परसेंट का तो आपको बीयूएसडी या फिर यूएसडीसी या फिर और भी जो बेटर अच्छा लगता है आपको स्टेबल कॉइन, उसको आपको कन्वर्ट कर लेना चाहिए, ठीक है।
सोलाना का जो आज अनलॉक होने वाला था, यानी कि अनस्टेक होने वाले थे, उससे जुड़ी हुई है कि उन्होंने हाल फ़िलहाल पोस्ट कर दिए। इसके अलावा बाइनेंस ने भी भैया ट्रांसपेरेंसी के नाम पे अपना जो पूरा वॉलेट है ना, उसका गल्ला खोल दिया, ठीक है कि मतलब हमारे पास कौन कौन से कॉइन्स है या हमारे पास कितना फंड है, यहाँ पर देख सकते हो, चार लाख पिचहत्तर हज़ार बीटीसी है इनके पास। इसके अलावा फोर पॉइंट एट मिलियन ईथर है और USDT 17.6 बिलियन USDT है इनके पास। बीयूएसडी तो इनका घर का है, इसलिए इतना होंगे ही इनके पास, बाकी अच्छा खासा है तो इसलिए ये नंबर वन की पोजीशन पे बरकरार है, ठीक है। और क्या कभी बाइनेंस के साथ भी ऐसा केस हो सकता है जो आज हम एफटीएक्स के साथ में देख रहे हैं? इसके ऊपर एक वीडियो चाहिए, क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं आपको, मस्त वीडियो आएगा और उस वीडियो को काफी ज्यादा हेट भी मिलेगा, I am sure, ठीक है। तो बस इतनी ही अपडेट थी मार्केट की, और ज्यादा अपडेट्स के लिए टेलीग्राम को तो ज्वाइन कर लेना ही। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना, चैनल आप ही का काम करते हो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।